नमस्कार मैं हूँ जैनिश मसी और आपका स्वागत है पब्लिकेशा नियूज में अब वक्त है चत्तिसगाड की बड़ी खबरों से आपको रूबरू कराने का पहली खबर के और बढ़ते हो आपको बता दें चत्तिसगाड हाई कोट ने बहुचर्चर जग्गी हत्याकान के आरोपियों की सजा बरकरा रखी है हाई कोट की डिवीजन बैंच ने आरोपियों की अपील खारिच करते हुए उम्रकैद की सजा बरकरा रखी है हाई कोट ने अपने एहम फैसले में राश्वाती गॉग निग्रेस पार्टी नेता रामावतार जग्गी हत्याकान के 27 आरोपियों के मामले में ये फैसला सुनाया है चीव जस्टिस रमेश सिनहा और जस्टिस अर्विंद वर्मा डिवीजिन बैंच ने उनकी आजीवन कारवास की सजा को बरकरा रखा है वहीं आगे बढ़ते हो आपको बता दे जांजगीर चांपा जिले के NH49 पर तेज रफ्तार वाहन ने एक बाइक पर सवार यूवक को अपनी चपेट में ले लिया जिससे उसकी मौके पर ही मौत हो गए में तक की पहचान 58 साल के सियारा म्यादफ के रूप में की गई है वो अंतिम संसकार कारेकरा में शामिल होकर अपने घर लोट रहे थे अग्यात वाहन चालक मौके से फरार हो गया पुलिस ने शब को कबजे में लेकर पी-म के लिए भीज दिया और आगे की कारेवाही की जा रही है वहीं आगे बढ़ते हो आपको बता दें रायपुर से जेल प्रिशासन की एक बड़ी लापरवाही की खबर सामने आई है को इसकी सूचना दी बता दें अस्पताल से फरार होने वाला कैदी महेश वर्मा डबल मडर का आरोपित है ये कैदी इलाज के लिए जिलास्पताल में भरती कराया गया था वही आगे बढ़ते हो आपको बता दें कोरबा के गेवरा खदान में से सी सी एल से शिकायत मिलने के बाद छे डीजल चोरों को गिरफतार क्या गया आरोपियों के कबजे से कैमपर और दो जमों में भरा 400 लीटा डीजल बरामत क्या गया जिसकी कीमत 40,000 रुपए बताया जा रहा है कि लगातार खदान में डीजल चोरी की घटना सामने आ रही है इसी के चलते पुलिस ने ये कारेवाही की वही आंगे बढ़ते हो आपको बता दें राजधानी रायपूर के नस्दीक रीवा गाउं में विजय मग, घम मग जैसे सामान भी मिल रही है इस पर एक और हाती बना है और दूसरी और भ्रामनी लिखा हुआ है ऐसे ही तमाम खबरों के लिए देखते रहें पब्लिकेशा निउस धन्यवाद